हेलो बच्चों, तो हम ले आए आज एक नया lecture electric charges and field का सेवेंथ पार्ट, और आज पढ़ने जा रहे हैं motion of a charged particle in an electric field. किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक चार्ज पार्टिकल का मोशन, क्या बात है, काइनामेटिक्स, मोशन, इलेवेंथ क्लास, छी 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 छी, कोई बात नहीं, सिखाएँगे, टेंशन मत लो। ऐसा नहीं कि बोर्ड में नहीं है ये, ट्वेल्थ में भी है, एनसीईआरटी में इसका सवाल भी है, भाग नहीं सकते, है ना। तो शुरू के एक दो क्वेश्चन इसके बोर्ड लेवल के हो जाएँगे, उसके बाद जेईई मेंस और नीट लेवल के सवाल करेंगे, ठीक है ना। प्रोजेक्टाइल मोशन डाल देंगे इसके अंदर, सर्कुलर मोशन भी डाल देंगे, सब करेंगे इसी के अंदर। So my name is Alakh Pandey and this is your beautiful सा चैनल फिजिक्स वाला। तो चलिए भाई शुरू करते हैं ये टॉपिक जिसका नाम है motion of a charged particle. अच्छा भैया, जो पिछला लेक्चर देख के नहीं आया उसका क्या होगा? उसका कुछ समझ में नहीं आएगा। इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड, मैं ट्राई करूँगा कि उसको भी समझ में आए। Motion of a charged particle in an electric field. अच्छा, स्टार्ट करने से पहले आपको लेक्चर नंबर फोर की एक बात याद दिलाते हैं, वो पुरानी बात। अगर यहां पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, मान लो ई, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चार्ज क्यू है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में जैसे ही चार्ज रखोगे उसके ऊपर लगेगी फोर्स। अगर पॉजिटिव चार्ज है तो फोर्स लगेगी फील्ड के डायरेक्शन में, अगर नेगेटिव चार्ज है तो फोर्स लगेगी फील्ड के डायरेक्शन के अपोजिट। क्लियर है? पॉजिटिव चार्ज पे force in the direction of field, negative charge पे force in the direction opposite to field. और इस फोर्स की वैल्यू होगी Q times of E, Q times of E। इतनी बात आज के लेक्चर में आप याद रखिएगा, ठीक है, कि कोई भी चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड में आता है तो उस पर फोर्स लगती है क्यू ई, कितनी? Q E, Q E, Q E, positive पे in the direction of field, negative पे in the direction opposite to field. चलिए पहला सवाल लेते हैं। मान लीजिए यहां पे हमको दो प्लेट्स दे दी और बोला इनके बीच में एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। यूनिफॉर्म मतलब हर जगह बराबर, कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, हर जगह एक जैसी इलेक्ट्रिक फील्ड ई है। दो प्लेट्स बनाई है। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड किससे दूर भागती है? पॉजिटिव चार्ज से। तो यानी ऊपर वाली प्लेट को हम ऐसे बना सकते हैं, पॉजिटिव चार्ज की प्लेट, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इससे अवे होती है, ठीक है ना। और इलेक्ट्रिक फील्ड किसके तरफ जाती है? नेगेटिव चार्ज की तरफ जाती है। तो नीचे वाली प्लेट पे हम नेगेटिव चार्ज देते हैं। इसका कुछ मतलब नहीं है, ऐसे ही समझ लो आज।
इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नन्हा सा मुन्ना सा प्यारा सा इलेक्ट्रॉन जिसका मास m, ये पुचुक सा, ये v naught velocity से एंटर करने की कोशिश कर रहा और इसकी वेलोसिटी फील्ड के परपेंडिकुलर, या ऐसे समझ लो ऐसे हॉरिजॉन्टल, ठीक है। होगा क्या, जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन अंदर घुसेगा, इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज, नेगेटिव चार्ज, तो पॉजिटिव वाली प्लेट उसको अपनी तरफ बुलाएगी, पर इलेक्ट्रॉन तो कहेगा हम सीधे जाएंगे, हम सीधे जाएंगे, प्लेट कहेगी हमारे पास आओ, हमारे पास आओ, तो ये इलेक्ट्रॉन की पाथ कुछ ऐसी हो जाएगी, होगी, ये इस वेलोसिटी से आगे जाना चाहेगा और प्लेट इसको ऊपर खींचती जाएगी, पॉजिटिव प्लेट। तो इलेक्ट्रॉन अपने ओरिजिनल रास्ते से y distance shift हो जाएगा, डिस्प्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो पहला सवाल तो रहेगा कि इस y को कैलकुलेट करूं। दूसरा सवाल रहेगा कि इलेक्ट्रॉन जब यहां से बाहर निकल रहा तो निकलते वक्त कितना एंगल थीटा बना रहा। तो दो सवाल हैं, एक तो y निकालना है, इलेक्ट्रॉन का शिफ्ट कह लो, डिफ्लेक्शन कह लो, डिफ्लेक्ट हुआ ना, और एक थीटा निकालना है, थीटा भी डिफ्लेक्शन है या angle at which it emerges. दो पार्ट है सवाल के, दोनों निकालने हैं, ठीक है। इसको मैं मिटा दूं, चलो करो इसको। ये जो प्लेट की लेंथ है ये भी हमें दे रखी है, प्लेट की लेंथ बोली है x। चलो किया जाए, मैं करूं, चलो करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन मान लो यहां पर है, <coughs> अंदर घुसा, जैसे ही इलेक्ट्रॉन अंदर घुसेगा एक चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड में इसके ऊपर लगेगी force F is equals to Q E, और इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो फोर्स लगेगी अपोजिट टू फील्ड, तो इस तरफ एक फोर्स लगी अपोजिट टू फील्ड। कितनी लगती है force, F is equals to Q E. Electron पे चार्ज कितना है, स्मॉल ई इंटू ई, तो ई ई नाम की फोर्स लगेगी ऊपर, वैसे भी नेगेटिव है तो पॉजिटिव अपनी तरफ बुलाएगा। तो इलेक्ट्रॉन पे एक फोर्स लगी वाई डायरेक्शन में ई ई, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन के पास एक एक्सेलरेशन आ जाएगा, वो भी वाई डायरेक्शन में E E by M. By acceleration क्या होता है, फोर्स अपॉन मास। अच्छा, और एक्स डायरेक्शन में क्या कहते हो, क्या एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन होगा? होगा, होगा नहीं, जीरो। एक्स डायरेक्शन में कोई फोर्स लगेगी नहीं, फोर्स या तो फील्ड के डायरेक्शन में लगती या फील्ड के अपोजिट लगती, नेगेटिव चार्ज है तो फील्ड के अपोजिट। एक्स में कोई फोर्स नहीं तो एक्स का एक्सेलरेशन जीरो। बस इतनी सी बात है। हमें तुमसे प्यार है, हमें तुमसे प्यार है। अब इसके मोशन को एक्स और वाई में डिवाइड कर लो, just divide its motion in X and Y. खत्म सवाल। अब इसके बाद सवाल में कोई दम नहीं है।
X और y में मोशन को ट्रीट करो। देखो वैसे भी 2D motion दिख रहा है, x में आगे बढ़ रहा है, y में ऊपर जा रहा है, तो दोनों में अलग-अलग ट्रीट करते हैं। चलो, what is the initial velocity in x direction? V naught. What is the acceleration in x direction? Zero. What is the displacement in x direction? यहां से यहां तक में कितना डिस्प्लेस हुआ? X। What is the time taken? चलो t मान लेते हैं, t time में मानते हैं वो यहां से यहां पहुंचा, तो x में इतना चला, y में इतना चला, दो तरह के मोशन कर रहा। क्या हम यहां से बोल सकते हैं s is equals to U T plus half A T square? X direction में लगाओ, x direction का displacement x, initial velocity v naught, time लगा t और ये टर्म जीरो क्योंकि एक्सेलरेशन तो कोई है नहीं। यहां से टाइम मिल रहा है x बटे we not, टेम, टेम है x बटे we not. जितने टाइम में वो ये डिस्टेंस कवर किया उतने ही टाइम में ये डिस्टेंस भी कवर किया, है ना। अब y की बात करें, what is the initial velocity in y direction? Zero. भैया y में कहां कोई वेलोसिटी है शुरू में, बाद में हो जाएगी आते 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 आते। एक्सेलरेशन है y में, एक्सेलरेशन y में कितना है? E E by M. Displacement y में कितना है? Y में डिस्प्लेसमेंट y के बराबर है, है कि नहीं? ये टाइम कितना लगा t, यही टाइम होगा, जितने टाइम में आगे बढ़ा उतने टाइम में ऊपर, यानी टाइम हो गया x by we not. अब y direction में भी यही इक्वेशन अप्लाई कर दो, s is equals to U T plus half A T square. S की जगह y, ये टर्म जीरो हो गया इस बार, हाफ a की जगह E E by M, T square यानी x square upon V naught का स्क्वायर। अरे खत्म, पहला पार्ट आ गया answer. y is equals to E E by M, x square upon V naught का स्क्वायर बाई टू, खत्म, मिल गया डिफ्लेक्शन मिल गया आपको। डिफ्लेक्शन y की वैल्यू आ गई क्या, half E E by M x square upon V naught का स्क्वायर। फर्स्ट पार्ट खत्म। सेकेंड पार्ट क्या है, डिफ्लेक्शन थीटा निकालना है कि कैसे डिफ्लेक्ट हुआ, कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगा। अपना डिफ्लेक्शन निकालने के लिए वेलोसिटी का इस्तेमाल करेंगे। जब इलेक्ट्रॉन यहां तक पहुंचा तो इस पॉइंट पे इसके पास दो वेलोसिटी है, एक तो वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन की, एक वेलोसिटी वाई की। शुरू में तो वाई में वेलोसिटी है नहीं, पर बाद में बन जाएगी एक्सेलरेशन की वजह से। तो इसकी एक्स और वाई वाली वेलोसिटी चाहिए, क्या किया जाए, क्या किया जाए, इसको मिटा दूं मैं, S is equal U T plus half A T square, U की जगह जीरो रखा, ए की जगह ई रखा, टी की जगह, ठीक है, मिटा दूं, ओके।
अब इसकी हम दो वेलोसिटी निकालते हैं, एक तो vx और एक vy। So v is equals to u plus a t, apply कर दो x direction में। So vx is equals to ux की वैल्यू v naught और ये टर्म तो जीरो, सो vx की वैल्यू v naught हो गई। इसी तरह से y में निकालना है तो v is equals to u plus a t, vy ऐसे इसी में लिख लें y direction में, vy is equals to uy zero हो गया, ay is e e by m और t is x by v naught. So vy भी मिल गया, vx भी मिल गया। अब आपको एंगल थीटा चाहिए, you need this angle theta, this angle theta. अच्छा जरा यहां से देखो, अगर vy को उठा के मैं यहां रख दूं, रख सकते हैं कि नहीं? यहां पे देखो ऐसे बनाते हैं, ये इन्होंने बोला vx, ये बोला vy और ये इसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी, ये एंगल थीटा। क्या मैं vy को उठाकर, क्या मैं vy को उठाकर, अरे छिछी इतना गंदा कौन करता है सर, हाँ हाँ, ये vy, ये vx और ये रिजल्टेंट वेलोसिटी थीटा। अगर vy को उठा के यहां पे रख दें, हम रख सकते हैं, तो यहां से देखो tan theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी, vy by vx। Vy को ऐसे रख दिया, vy को उठा के यहां रख दो, tan theta will be perpendicular by base, यानी हम बोल सकते हैं tan theta is equals to vy by vx। Vy की value E E by m x by v naught और vx की वैल्यू v naught, तो यहां v naught लिखोगे इसका स्क्वायर, ये आपको एंगल मिल गया। Theta is equals to tan inverse लगा दो, आंसर आ गया। तो theta angle at which it emerges, theta तो नहीं मिल रहा है, tan theta मिल रहा है, इससे थीटा निकल आएगा, E E by M V naught square into x. तो ये हो गया डिफ्लेक्शन, ये हो गया एंगल, खत्म। अब इसमें एक चीज याद रखना कि जो डिफ्लेक्शन y है या थीटा, थीटा भी तो डिफ्लेक्शन ही है, डिफ्लेक्ट हो गया, इनिशियल ऐसे जा रहा था, इतने एंगल से डिफ्लेक्ट हो गया, थीटा भी डिफ्लेक्शन। दोनों ही चीजें चार्ज टू मास रेशियो पे डिपेंड कर रही हैं। चार्ज टू मास, ऊपर देखो चार्ज है, नीचे मास, चार्ज टू मास, मतलब चार्ज जितना ज्यादा होगा डिफ्लेक्शन उतना ज्यादा। देखो जितना ज्यादा चार्ज होगा उतनी फोर्स लगेगी, उतना डिफ्लेक्शन। मास जितना कम होगा उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन, मास जितना कम होगा उतना हल्का पार्टिकल उतनी जल्दी बह जाएगा। यानी चार्ज टू मास रेशियो जितना ज्यादा, ई बाई एम जितना ज्यादा, डिफ्लेक्शन उतना ज्यादा। अब देखो यही सवाल एनसीईआरटी में है।
ठीक है, बस इसमें यही था कि एक्स और वाई में मोशन को बांटना था। सवाल नंबर दो, देखो यही सवाल एनसीईआरटी में कैसे दिया, उन्होंने बोला यहाँ एक प्लेट है, यहाँ एक प्लेट है, इसमें पॉजिटिव चार्ज है, एनसीईआरटी के हिसाब से थोड़ी सरकारी आवाज, और यहाँ एक चार्ज पार्टिकल है वन, एक चार्ज पार्टिकल है टू और एक चार्ज पार्टिकल है थ्री। हमसे पूछा वन, टू और थ्री, इन तीनों चार्ज पार्टिकल का साइन बताइए, पॉजिटिव के नेगेटिव, और किसका चार्ज टू मास रेशियो सबसे ज्यादा है ये भी बताइए। चलिए करें, इसका साइन, इसका साइन, इसका साइन। देखो वन वाला पॉजिटिव की तरफ भाग रहा है यानी नेगेटिव साइन होगा, टू वाला भी पॉजिटिव की तरफ भाग रहा है यानी नेगेटिव साइन होगा, थ्री वाला नेगेटिव की तरफ भाग रहा है यानी पॉजिटिव साइन होगा। अब चार्ज टू मास रेशियो किसका ज्यादा, जिसका डिफ्लेक्शन सबसे ज्यादा, इसका डिफ्लेक्शन दिख रहा है सबसे ज्यादा, तो थ्री का चार्ज टू मास रेशियो क्या होगा, हाईएस्ट। रीजन क्या है कि इसका डिफ्लेक्शन भी आपको दिख रहा है हाईएस्ट, सबसे ज्यादा डिफ्लेक्ट हुआ। क्लियर है? क्या आया था वाई का वैल्यू, ये आया था ना half E E by M X square upon V naught का square. Charge to mass ratio जितना ज्यादा वाई उतना ज्यादा। क्लियर है? मिटा दे, ओके। चलिए अगला सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। एक बढ़िया सवाल ले लेते हैं कि यहां फिर से एक पॉजिटिव प्लेट और यहां एक negative plate, plus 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 minus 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 minus, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी बन जाएगी, छी छी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी बन जाएगी, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे एग्जिस्ट कर रही है। इसको मैंने बोला इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड ई। और ये बच्चों एक ग्रेविटी फ्री स्पेस है। पहला सवाल भी ग्रेविटी फ्री था, बताना भूल गए, एक काम करेंगे एडिट करके वहां लिख देंगे, ठीक है। So this is also a gravity free space. देखो ग्रेविटी फ्री नहीं होता तो पिछले वाले क्वेश्चन में एक और फोर्स आ जाती mg की वाई डायरेक्शन में, जिसकी वजह से पूरे मोशन पे फर्क पड़ता, तो हमने ग्रेविटी फ्री मान लिया, ग्रेविटी नहीं है यहाँ पे। अच्छा, अब इस प्लेट की लेंथ मान लो एल है और ये मान लो डी है, हाइट इसकी डी है। एक चार्ज पार्टिकल लिया हमने मास m चार्ज q, और यहां से उसको ऐसे फेंका वही v naught velocity से, v naught velocity से।
मान लो एकदम बीच से फेंका, डी बाई टू, कहीं से भी दे सकता था, अभी मैंने दे दिया बीच से, कहीं से भी हो सकता है सवाल। अच्छा अब अच्छा ये बताओ, अगर we not की वैल्यू बहुत कम होगी तो क्या होगा? तो ये चार्ज पार्टिकल है, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, मान लो प्लस क्यू चार्ज है। अच्छा अगर we not बहुत कम होगा तो इस प्लस क्यू को माइनस क्यू अपनी तरफ खींचेगा, we not कम है जल्दी नीचे गिर जाएगा। अगर we not ज्यादा होगा तो थोड़ा आगे गिरेगा, we not थोड़ा और ज्यादा होगा तो क्रॉस कर जाएगा, है ना। यानी we not की एक पर्टिकुलर वैल्यू होगी जिसपे ये क्रॉस कर पा रहा है, वरना भाई फील्ड इसको पकड़ के गिरा लेगी। तो हमसे पूछा है find minimum value for V naught such that charge Q just crosses the plate, just plate को क्रॉस कर ले। मतलब we not की ऐसी वैल्यू निकालो कि बस ये ऐसे निकल जाए, ऐसी वैल्यू कम रखोगे तो गिर जाएगा। ठीक है, ये हमें बताना है। कुछ नहीं करना है, मोशन को एक्स और वाई में तोड़ना है। मोशन को तोड़ दो एक्स और वाई में, सवाल हो जाएगा आसान। एक्स और वाई में डिवाइड कर दो मोशन को। चलो मुझे बताओ, what is the velocity in x direction? It is v naught. What is the initial velocity in y direction? It is zero. What is the, uh, acceleration in x direction? भैया जीरो होगा। एक्स में तो कोई फोर्स लगेगी नहीं इस चार्ज पार्टिकल पे, किसमें लगेगी? वाई में लगेगी। ये चार्ज पार्टिकल जैसे ही अंदर आएगा इस पे फोर्स इधर लगेगी, F is equals to Q E. Positive charge पे फोर्स किधर लगती है? In the direction of field भैया, in the direction of field, ऐसे है ना। तो फोर्स जो लग रही है इस पे वो वाई डायरेक्शन में है, कितनी? क्यू ई नीचे की तरफ, इसको ये खींच लेगा कि नहीं? तो एक्सेलरेशन भी वाई डायरेक्शन में होगा, force upon mass Q E by M. और एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन जीरो होगा, एक्स में तो कोई फोर्स है नहीं। अच्छा, what is the displacement in x direction? क्या चाहते हो आप? आप चाहते हो एक्स में बस एल क्रॉस हो जाए, so you want displacement in x to be greater than L, ऐसे लिख सकते हैं, just greater than L, X से, अरे एल से थोड़ी सी ज्यादा हो जाए तो काम बन जाए। अच्छा, टाइम कितना लगा? मान लेते हैं टाइम टी लगा। अब जितने टाइम में वो ये डिस्टेंस कवर कर रहा एक्स में, उतने टाइम में वो वाई में ये डिस्टेंस कवर कर रहा। देखो यहाँ से यहाँ गिरा तो वाई में ये डिस्टेंस कवर किया। तो जरा वाई की बात करें, what is the acceleration in y direction? It is Q E by M. What is the displacement in y direction? It is d by two. जितने टाइम में ये डिस्टेंस एक्स में कवर किया उतने में वाई में ये कवर किया, दोनों मोशन एक साथ हुए। यहाँ पे भी टाइम वही रहेगा टी, अब t की वैल्यू यहां से निकालो, s is equals to U T plus half A T square. Y में, y में, y में डिस्प्लेसमेंट कितना है, d बटे टू इज इक्वल्स टू ये term zero plus half A की जगह Q E by M into T square. यहां से टी आपको मिल जाएगा, टू से टू कैंसिल होगा, T is equals to M D by Q E का अंडर रूट, बोले ये आएगा M D by Q E, कुछ गलती तो नहीं हुई है। एस हमने लिया D by two zero half A Q E by M T square, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे, एस आप चाहते हो ग्रेटर देन एल हो, यानी एस एक्स होगा कितना, स्पीड इनटू टाइम, एक्सेलरेशन तो है नहीं, तो एस एक्स की वैल्यू होगी कितनी, इसकी वैल्यू हो जाएगी u into T is greater than L. भाई ये एक्सेलरेशन तो है नहीं ना, तो U T plus half A T square में ए तो जीरो हो गया, तो displacement is velocity into time. U कितना है, V naught into T is greater than L, so V naught into under root M D by Q E is greater than L. V naught is greater than L into Q E by M D, तो we not इससे बड़ा हो तो काम बन जाएगा, यानी we not की मिनिमम वैल्यू यही हो जाएगी। भाई मिनिमम मिनिमम क्या चाहते हो कि डिस्प्लेसमेंट इतना हो जाए, कह रहे हो कम से कम डिस्प्लेसमेंट ये हो जाए, यानी ये कम से कम इतना हो, कम से कम ये हो, कम से कम ये हो, और we not की minimum to minimum value L into Q E by M D हो, इससे ज्यादा होगा तो भी बाहर निकल जाएगा। क्लियर है? तो बस यही सब करना है, इसमें थोड़ा दिमाग लगाना है, एक्सेलरेशन वगैरह देखना है और टू डी में मोशन को एनालाइज करना है। मिटा दें? ओके, मिटा दें? ओके। अब जरा देखो, एक सवाल लेते हैं प्रोजेक्टाइल, प्रॉपर प्रोजेक्टाइल मोशन का, ठीक है। तो हमको एक सवाल दिया इन्होंने कि यहां पे फिर से वही चार्ज प्लेट है, plus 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 plus, और यहां पे वही चार्ज प्लेट है, minus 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 minus, ठीक है। इनके बीच में यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह हो जाएगी ऊपर से नीचे, और इन प्लेट्स के बीच का डिस्टेंस भी मान लो हमको दे रखा है डी। अच्छा, और वही ग्रेविटी फ्री स्पेस है, ठीक है, फिर से ग्रेविटी फ्री स्पेस, वरना एक फोर्स mg भी लगने लगेगी इन सब में, जो हम नहीं चाहते। यहां पे एक चार्ज पार्टिकल को हमने ग्राउंड से ही फेंका है, यहां से फेंका with speed u at an angle of 37 degree, ठीक है, प्रॉपर प्रोजेक्टाइल मोशन एकदम। अब सवाल ये है कि ये एक चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, this, this particle has mass m and charge q, positive charge है, ठीक है, इसके ऊपर फोर्स नीचे की तरफ लग रही है, ये ऊपर जा रहा है तो फोर्स नीचे खींच रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ना ऐसे, तो फोर्स किधर लगेगी, in the direction of field. सवाल ये है find The value of u such that it just touches the upper plate. अब इसको दो तरह से दे सकता है एग्जाम में, just touches the upper plate या just misses the upper plate. जरा सोच के इसका डायग्राम बनाओ एक बार, सोचो आराम से क्या चीज है ये। Just touches the upper plate या just misses the upper plate, सोचो। Find the value of u. Just, क्या ये ऐसी बात कर रहा है कि ये प्रोजेक्टाइल की जो एच मैक्स है, इस प्रोजेक्टाइल की जो मैक्सिमम हाइट है वो इन प्लेट के सेपरेशन के बराबर हो, तभी तो ये जस्ट टच करते हुए निकल जाएगा, जस्ट टच करते हुए, जस्ट ऐसे। इससे ज्यादा मैक्सिमम हाइट होती तो तोड़ के बाहर जाता, इससे कम होती तो टच करने की बात ही नहीं। तभी टच करके निकलेगा जब इसकी मैक्सिमम हाइट प्लेट्स के बीच के डिस्टेंस के बराबर हो। खत्म हो गया सवाल। एच मैक्स की वैल्यू बोलो प्रोजेक्टाइल में, बोलो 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 बोलो, U square sine square theta by two G, class eleventh याद करो, U square sine square theta by two G. अच्छा यार सर यहां तो ग्रेविटी फ्री स्पेस है, बिल्कुल ग्रेविटी फ्री स्पेस है, पर यहां जी का रोल प्ले कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आने वाला एक्सेलरेशन। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या ऐसे लगेगी, ई, क्या इसकी वजह से इस चार्ज पार्टिकल पे नीचे की तरफ फोर्स लगने लगेगी? भाई इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स लगती है पॉजिटिव चार्ज पे, कितनी फोर्स लगने लगेगी? F is equals to Q E. इसकी वजह से इस चार्ज पार्टिकल पे नीचे की तरफ ही एक एक्सेलरेशन आने लगेगा, acceleration in the Y direction Q E by M. यार यही एक्सेलरेशन तो इस बार जी का रोल प्ले कर रहा है। पहले जब प्रोजेक्टाइल ऐसे ग्राउंड से ऊपर फेंकते थे तो जी उसको नीचे खींचता था, अभी कौन सा एक्सेलरेशन उसको नीचे खींच रहा है? Q E by M. G नहीं है तो जी जैसा कुछ है, इसको हम बोल देते हैं जी इफेक्टिव। हम्म। जब इसको ग्राउंड से ऊपर फेंका तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, तो ये प्लस चार्ज है, इस पे फोर्स किधर लगेगी? In the direction of field. अरे इसको नेगेटिव अपनी तरफ खींच लेगा, किस फोर्स से खींचेगा? क्यू ई फोर्स से। यानी नीचे की तरफ एक एक्सेलरेशन होगी Q E by M. Projectile में नीचे की तरफ एक एक्सेलरेशन जी होती थी, यानी जी को इसने रिप्लेस कर लिया, काम खत्म। H max Is equals to U square sine कितना है? 37 sine square 37 upon two और जी की जगह कौन आ गया है? ये वाला acceleration two into Q E by M और एच मैक्स किसके बराबर हो जाए? Separation between the plates D यहाँ से यू की वैल्यू निकाल लो, काम खत्म। You square sine thirty seven कितना होता है? सबको याद है? ये होता है सैंतीस डिग्री वाला ट्रायंगल, ये सैंतीस, ये तीन, ये चार, ये पाँच, यहाँ से साइन थर्टी सेवन हो जाएगा तीन बटे पाँच, यानी d is equals to U square into तीन बटे पाँच का square divided by two Q E by M. इसको इधर लेकर चल मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो two Q E D by M ये हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो गया, Q E D by M is equals to U square into three by five का होल स्क्वायर, इसको भी इधर ले आओ, U square into five by three का होल स्क्वायर। यहाँ से यू की वैल्यू आ जाएगी, पूरा अंडर रूट करोगे तो five by three into under root two Q E D by, अरे बच्चों ये सब तो आपके कर लोगे, इसी तो यार वैल्यूज होंगी ना, क्या पता क्यू की वैल्यू दे रखी हो, सीधा सीधा आंसर आ जाएगा। कंसेप्ट ये था कि जस्ट टचेस मतलब इसका जो एच मैक्स हो वो इसके बगैर, अगर एच मैक्स इससे ज्यादा होता तो तोड़ के जाता, इससे कम होता तो टच नहीं करता, बस यही एक कंसेप्ट था। दूसरा कंसेप्ट ये था कि यहाँ पे जी नहीं है फिर भी प्रोजेक्टाइल मोशन है, तो जी की जगह कौन आ गया है, मतलब अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड की जगह यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड वाला खेल खेल रही है। इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से नीचे तरफ एक्सेलरेशन क्यू बाई एम, उसको हमने बोला जी इफेक्टिव। क्या बोला? जी इफेक्टिव। जरा जी इफेक्टिव पे देखो एक और सवाल बन सकता है, बढ़िया एडवांस लेवल का सवाल। मिटा रहे हैं इसको, मिटा रहे हैं? अच्छा, जैसे जी इफेक्टिव पे हम क्या सवाल बना सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव हो जाएगा ना ये वाला मेरे ख्याल से। अच्छा, जी इफेक्टिव पे हम क्या सवाल बना सकते हैं कि ये देखो बहुत बढ़िया सवाल कि फिर से यहाँ पे एक प्लेट ले ली, plus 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 plus, और यहाँ पे भी एक प्लेट ले ली, minus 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 minus, electric field ऊपर से नीचे। यहाँ मान लो कि एक बॉब टंगा हुआ है, एक बॉल टंगी हुई है, ठीक है। इस बॉल को, अच्छा ग्रेविटी फ्री स्पेस, फिर से क्या है, ग्रेविटी फ्री स्पेस। इस बॉल को कितनी मिनिमम वेलोसिटी से यहां से फेंकें कि ये कंप्लीट सर्कुलर मोशन कर पाए। इसको कम से कम कितनी स्पीड से फेंकें कि ये कंप्लीट सर्कुलर मोशन कर पाए। इस पे मास m है, चार्ज q है और इलेक्ट्रिक फील्ड E। हाँ, तो हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था कि अगर कंप्लीट सर्कल कराना है तो इसको याद है हम क्या बोलते थे, क्रिटिकल वेलोसिटी। तो इस पॉइंट पे क्रिटिकल वेलोसिटी कम से कम कितनी होनी चाहिए? सर्कुलर मोशन में पढ़ा था कि नहीं? क्रिटिकल वेलोसिटी कितनी होती थी? Under root five G R, where R is the radius of this circle या लेंथ ऑफ this wire. दिक्कत क्या है कि ग्रेविटी फ्री स्पेस है, यहाँ जी है ही नहीं, तो यहाँ जी का रोल कौन प्ले कर रहा है? इलेक्ट्रिक फील्ड। कोई दिक्कत नहीं, जी की जगह लिख दो जी इफेक्टिव। ये भूल गए, इस जगह पे मिनिमम वेलोसिटी कितनी होती थी याद है? रूट जी आर, और यहाँ पे कम से कम रूट फाइव जी आर, तभी सर्किल कंप्लीट होगा। अगर भूल गए तो लिख लो, अगर सर्कुलर मोशन कंप्लीट करना है तो इस जगह पे minimum velocity root G R और इस जगह पे minimum velocity root five G R. इससे कम वेलोसिटी से फेंकोगे तो ऐसे जाके ऐसे वापस ऐसे आ जाएगा, ऐसे फेंको ड्र ड्र, या हो सकता है यहाँ से गिर पड़े धम, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, तो अब यहाँ जी नहीं है, जी की जगह क्या है? जी इफेक्टिव है। जी इफेक्टिव कौन बना रहा है? ये। इस पे एक फोर्स लगेगी नीचे की तरफ, F is equals to Q E, जिसकी वजह से एक एक्सेलरेशन आएगा वाई डायरेक्शन में क्यू ई बाई एम, और यही क्या बन गया? जी इफेक्टिव। ये वाला एक्सेलरेशन है जी की जगह, यानी under root five Q E by M into R, बस खत्म, Q E by M into R. अब एक किताब में क्या किया कि इसका ग्रेविटी फ्री स्पेस हटा दिया, बोला ग्रेविटी भी है, कहा अब you minimum बताओ, if gravity is there, अब बताओ you minimum कितना होगा। तो you minimum की value under root five G R, कम से कम इतनी स्पीड से फेंकेंगे सर्कुलर मोशन के लिए। अब इस बार जी भी है और ये भी है, मतलब एक इस पे नीचे की तरफ एम जी भी लग रहा है, एक क्यू ई भी लग रहा है, हैं? एम जी भी लग रहा है, क्यू ई भी लग रहा है। तो इस बार इसका नेट एक्सेलरेशन वाई में कितना हो जाएगा? Q E by M plus G. इस बार ये बन गया जी इफेक्टिव। बोलो समझे, समझे कि नहीं? जब ग्रेविटी भी आ गई तो एक जी भी नीचे लग रहा है, क्यू ई बाई एम भी लग रहा है, तो इस बार आंसर हो जाएगा under root five Q E by M plus G into R. ऐसा भी सवाल बन सकता है कि ग्रेविटी भी है भैया, ये भी है, दोनों मिल गए, तो ओवरऑल जी इफेक्टिव बढ़ गया, तो रूट फाइव जी आर की जगह root five Q E by M plus G into R.
यहाँ पे रूट जी आर की जगह जी की जगह क्या जाएगा, Q E by M plus G into R, ऊपर वाले पॉइंट पे अगर पूछता। क्लियर है? तो ये जी इफेक्टिव वाले सवाल इस तरह से आ सकते हैं। जैसे ये पेंडुलम में भी पढ़ाया जा सकता है। पेंडुलम का टाइम पीरियड सबको याद है, two pi under root L by G, two pi under root L by G. इसमें भी ये जी नहीं होता, जी इफेक्टिव होता है। मान लो इन्हीं प्लेट्स के बीच में एक पेंडुलम को रख दें और यहाँ ग्रेविटी है, ग्रेविटी फ्री नहीं है, यहाँ ग्रेविटी है, और यहाँ हमने एक पेंडुलम रख दिया लेंथ एल का, इसके मास एम और इसके ऊपर चार्ज क्यू है, चार्ज भी है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है। अब पूछा इसका टाइम पीरियड क्या है, तो इस पेंडुलम पे देखो इस बार नीचे की तरफ एक नई फोर्स लगने लगेगी F is equals to Q E, जिसकी वजह से एक नया एक्सेलरेशन आ जाएगा क्यू ई बाई एम, और एक पहले से है जी, यानी टाइम पीरियड में जी इफेक्टिव रखना होगा two pi under root L upon Q E by M plus G. तो इस तरह से जी इफेक्टिव आप रख सकते हैं इन तरह के सवालों में। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही करेंगे, पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।